सोशल मीडिया, जहां हम अपने आप को फोटोज और वीडियोस के जरिए अलग अलग प्लेटफॉर्म्स पर एक्सप्रेस करते हैं, जिसके बदले हमें लाइक्स और व्यूज तो मिलते ही है, पर सबसे बड़ी बात हम लोगों से कनेक्ट कर पाते हैं। और हमारा आज का केस भी एक ऐसे ही इंसिडेंट से जुड़ा है जिसकी शुरुआत सोशल मीडिया में एक ऐसे ही कनेक्शन से हुई जिसने आगे चलकर कुछ लोगों की जान ले ली। तो आज हम बात करेंगे mahek bukhari की। 15 नवंबर 2019, 20 साल की महक ने अपनी पहली टिकटॉक वीडियो डाली, जिसके साथ उसकी मदर ansreen bukhari भी थी। और सिर्फ कुछ ही महीनों में उसकी वीडियोस को काफी अच्छा रिस्पॉन्स मिला। उसके टिकटॉक अकाउंट पर काफी अच्छी एंगेजमेंट आने लगी। जब महक ने देखा कि उसकी वीडियोस को लोग पसंद कर रहे हैं, तो उसने इसी फील्ड में अपना करियर बनाने का डिसाइड किया और अपनी यूनिवर्सिटी बीच में ही छोड़कर उसने अपना सारा फोकस वीडियोस बनाने में लगा दिया, जिसके साथ उसने यूट्यूब, इंस्टाग्राम और स्नैपचैट पर भी वीडियोस पोस्ट करना शुरू कर दिया। यहाँ महक की मदर ansreen bukhari अपनी बेटी के डिसीजंस को लेकर काफी सपोर्टिव थी। इवन वो खुद उसके साथ वीडियोस भी बनाती थी और इस वीडियो क्रिएशन में अपनी बेटी की हेल्प करती थी। यहाँ अंसरीन एक काफी हम्बल बैकग्राउंड से आती थी, जो अपनी फैमिली के साथ बचपन में ही पाकिस्तान से इंग्लैंड शिफ्ट हो गई थी। और जैसे जैसे अंसरीन बड़ी हुई तो उसने सोच लिया था कि उसे आगे चलकर एक एयर होस्टेस बनना है, लेकिन उसकी फैमिली इतनी स्ट्रिक्ट और फाइनेंशियली अनस्टेबल थी कि अंसरीन का स्कूल खत्म होने पर उसे आगे पढ़ने ही नहीं दिया गया। और अंसरीन ने अपनी फैमिली को सपोर्ट करने के लिए एक लोकल फैक्ट्री में काम करना शुरू कर दिया, जिसके बाद उसने एक फार्मेसी के लिए डिलीवरी ड्राइवर का भी काम किया। और करीब 8 साल उसी फार्मेसी में काम करने के बाद कंपनी के ओनर्स उसके बिहेवियर को देखकर उसे प्रमोट करना चाहते थे, इसलिए उन्होंने अंसरीन को फार्मेसी से ही रिलेटेड एक कोर्स करने के लिए कहा ताकि वो आने वाले पेशेंट्स को थोड़ा बहुत संभाल सके, और उस कोर्स की फीस भी खुद कंपनी ही दे रही थी, जिस पर अंसरीन ने अग्री किया। लेकिन कोर्स के दौरान ही अंसरीन और कंपनी के बीच किसी बात को लेकर बहस हो गई, जिस वजह से उसे वो फार्मेसी कंपनी छोड़नी पड़ी। लेकिन उसे ज्यादा दिन अनएम्प्लॉयड नहीं रहना पड़ा, क्योंकि इस फील्ड में इतने साल काम करने के बाद उसे अच्छा खासा एक्सपीरियंस हो गया था। इसलिए उन्हें जल्द ही एक लोकल ड्रग स्टोर में काम मिल गया, जहां उन्होंने 2019 के एंड तक काम किया, क्योंकि बाद में उसे एक वर्क एंड पेंशन नाम के गवर्नमेंट डिपार्टमेंट में काम मिल गया, जहां सैलरी काफी अच्छी थी। लेकिन फिर आता है 2020, जहां कोविड के चलते लॉकडाउन लगने पर डिपार्टमेंट ने अंसरीन को घर से ही काम करने के लिए अलाउ कर दिया। लेकिन इसी बीच महक के टिकटॉक अकाउंट को काफी रीच मिलने लगी, लोग उसके वीडियोस को काफी पसंद कर रहे थे और जैसे जैसे महक की फॉलोइंग बढ़ रही थी, उसके साथ ही उसे बहुत सी क्लोथिंग कंपनीज अप्रोच करने लगी थी अपना ब्रांड प्रमोट करवाने के लिए, जिसके साथ वे महक को काफी अच्छे पैसे भी दे रहे थे।
और यहाँ जब अंसरीन को यह सब पता चला कि उनकी बेटी को इतने सारे पैसे मिल रहे हैं और वो भी सिर्फ उस ब्रांड के कपड़े पहनकर अपने अकाउंट पर पोस्ट करने के लिए, तो उन्होंने अगले ही दिन अपनी जॉब क्विट कर दी और वो अब एक तरह से महक के सोशल मीडिया करियर की मैनेजर बन गई थी। और लॉकडाउन के बाद उन दोनों की ही लाइफ काफी चेंज हो गई थी, जहां अंसरीन की लाइफ जो पहले काफी नॉर्मल थी, वो अपने काम पर जाती थी, फिर बाद में आकर अपना घर का काम करती थी। वही अब महक के ब्रांड प्रमोशंस और डील्स के चलते वो अब उसके साथ अलग अलग सिटीज में ट्रैवल कर रही थी और एक अनजान सिटी में महक को भी अपनी मदर के होने से कंफर्टेबल फील होता था। अब उनके पास अच्छे खासे पैसे आने लगे थे, इसलिए अब वे दोनों घूमने जाने लगे थे और अलग अलग चीजों को एक्सपीरियंस कर रहे थे। मतलब एक तरह से उन दोनों की ही लाइफ काफी एक्साइटेड हो गई थी उनकी पिछली जिंदगी से। लेकिन इन सबसे पहले लॉकडाउन के ही दौरान एक दिन जब अंसरीन और महक अपने एक रिलेटिव के घर पर रुके थे, तो महक ने टाइम स्पेंड करने के लिए अपने रिलेटिव के बच्चों और सभी फैमिली मेंबर्स के साथ ऐसे ही फन के लिए सोशल मीडिया पर रैंडम लोगों से कनेक्ट करना शुरू कर दिया, जिसके लिए वे एक अजर नाम की वीडियो चैट ऐप का यूज कर रहे थे, जो कि ओमेगल से काफी सिमिलर होती है। और एक ऐसी ही रैंडम चैट के दौरान उन्हें मिलता है अठारह साल का साकिब हसन, जिससे वे सभी लोग काफी बात करते हैं। यहाँ महक के रिलेटिव्स साकिब को बताते हैं कि महक एक टिकटॉक इन्फ्लुएंसर है और ये सुनते ही साकिब महक को पहचान लेता है, क्योंकि उसने उसकी कुछ वायरल वीडियोस देखी थी जिसमें उसके साथ उसकी मदर अंसरीन भी थी। और साकिब ने उसके सभी फैमिली मेंबर से बात की जिसमें अंसरीन भी शामिल थी और कुछ देर बात करने के बाद सभी ने उसे बाय कहा। उस दिन के दो दिन बाद ही साकिब ने महक को इंस्टाग्राम पर फॉलो किया और उसकी फॉलो लिस्ट में जाकर उसने अंसरीन को ढूंढा और उसे डीएम करके पूछा कि क्या वो उसे याद है। जब अंसरीन ने वो मैसेज देखा तो उसे बिल्कुल आइडिया नहीं था कि ये कौन है, तो उसने रिप्लाई में कहा कि नहीं, वो उसे नहीं जानती। बाद में जब इसके बारे में अंसरीन ने महक को पूछा तो उसने बताया कि ये साकिब है जो उन्हें उस वीडियो चैट ऐप पर मिला था। और ये सुनते ही अंसरीन को सब याद आ गया। उसने साकिब को वापस मैसेज किया, जिसके बाद साकिब ने उससे बात की और अब उनकी ये बातें रोज होने लगी थीं, जिसके चलते आगे उन्होंने एक दूसरे को अपने नंबर्स भी शेयर किए और देखते ही देखते अपने हस्बैंड के पीठ पीछे अंसरीन का अफेयर शुरू हो गया था। और अब वे दोनों ही एक साथ कभी पार्टीज में, रेस्टोरेंट्स में तो कभी होटल्स में जाने लगे थे। अब अंसरीन अपना ज्यादातर टाइम साकिब के साथ ही स्पेंड करने लगी थी और यहाँ साकिब अंसरीन को काफी सारे गिफ्ट्स भी भेजता था, जिसमें उसने लगभग तीन हजार पाउंड्स खर्च कर दिए थे, जिन्हें अगर हम इंडियन रुपीज में कन्वर्ट करें तो करीब तीन लाख से ज्यादा पैसे उसने खर्च कर दिए थे। यहाँ अंसरीन ने साकिब से कभी कुछ नहीं मांगा था, क्योंकि उसकी बेटी महक के जरिए उसकी फाइनेंशियल कंडीशन काफी अच्छी चल रही थी, लेकिन साकिब के फोर्स करने पर उसे वे गिफ्ट्स लेने ही पड़ते थे।
यहाँ साकिब इस रिलेशनशिप से काफी खुश था, इतना कि उसने अपने और अंसरीन के बारे में अपने दोस्तों और अपनी फैमिली को भी बताया कि वो उससे कितना प्यार करता है। ये जानते हुए कि उसकी एक पूरी फैमिली है, उसका हस्बैंड है, उसके बच्चे हैं, साकिब को कुछ फर्क नहीं पड़ता था। लेकिन दूसरी तरफ वही अब अंसरीन को इस रिलेशनशिप से थोड़ा गिल्टी फील होने लगा था। वो एम्बेरस थी कि उससे बहुत बड़ी गलती हो गई है। तो 10 दिसंबर 2021 को अंसरीन ने साकिब को एक होटल में बुलाकर उससे अपना रिलेशनशिप खत्म कर दिया। लेकिन कुछ दिनों बाद ही साकिब अंसरीन को फिर से मैसेज करने लगा। वो उससे रिक्वेस्ट करने लगा वापस रिलेशनशिप में आने के लिए, लेकिन अंसरीन ने सीधा उसे मना कर दिया। पर इसके बावजूद साकिब अब इतना पॉजेसिव हो गया था कि वो उसे लगातार मैसेज और कॉल्स किए जा रहा था। वो अपनी लाइफ में मूव ऑन ही नहीं कर पा रहा था जिस तरह अंसरीन कर चुकी थी। और जब अंसरीन ने उसे सभी जगह से ब्लॉक कर दिया तो वो फेक अकाउंट से महक के टिकटॉक लाइव में आ जाता और स्पैम करने लगता कि अपनी मदर से कहो कि वो मुझे कॉल करे। और ऐसे ही जनवरी 2022 आ जाता है और अब तक साकिब अंसरीन से काफी रिक्वेस्ट कर चुका था उस रिलेशनशिप को दोबारा शुरू करने के लिए, उसकी लाइफ में वापस आने के लिए, लेकिन अंसरीन ने उसे कोई रिप्लाई ही नहीं दिया, बल्कि उसने उसे हर जगह से ब्लॉक कर दिया था, जिस वजह से साकिब अब काफी पावरलेस फील कर रहा था। इसलिए उसने अंसरीन की अटेंशन पाने के लिए एक अलग रास्ता चुना, एक ऐसा रास्ता जिसका अंजाम आगे चलकर काफी बुरा होने वाला था। दरअसल साकिब अब अंसरीन को ब्लैकमेल करने वाला था, जहां उसने अंसरीन को मैसेज किया कि वो उसे एक लास्ट चांस दे रहा है, अगर वो उसे कॉल नहीं करेगी तो वो उसकी न्यूड फोटोज और वीडियोस को उसकी फैमिली को भेज देगा और ऑनलाइन भी अपलोड कर देगा। यहां अंसरीन से सिर्फ एक अटेंशन पाने के लिए साकिब कुछ भी करने के लिए तैयार था। पर यहां दूसरी ओर यह सारी बात महक से छुपी नहीं थी। उसे शुरुआत से ही अपनी मदर और साकिब के रिलेशनशिप के बारे में सब पता था और जब उसे ये पता चला कि साकिब उसकी मदर को धमकियां दे रहा है तो उसने उसे काफी गुस्से में रिस्पॉन्स किया कि वो अपने ये खेल खेलना बंद कर दे, वरना उसके साथ कुछ बुरा हो सकता है। जब अंसरीन को इस बारे में पता चला तो उसने इस सिचुएशन को खुद कंट्रोल करने का डिसाइड किया और फरवरी 2022 को उसने साकिब को मैसेज किया कि अगर उसने अपनी ब्लैकमेलिंग बंद नहीं की तो वो उसकी पुलिस में कंप्लेंट कर देगी। पर यह शायद साकिब को डराने के लिए था, क्योंकि अंसरीन कभी पुलिस स्टेशन गई ही नहीं। लेकिन अंसरीन के इस रिस्पॉन्स के बाद कुछ ही हफ्तों में साकिब उनसे उन पैसों की डिमांड करने लगा जो उसने अंसरीन पर उनके रिलेशनशिप के दौरान खर्च किए थे। साकिब ने कहा कि वो उन्हें उसके तीन हजार पाउंड्स दे दे और फिर वो अंसरीन को अकेला छोड़ देगा। दरअसल यहां साकिब का पाकिस्तान जाने का प्लान था, जिसके लिए उसे उन पैसों की काफी जरूरत थी। पर बाद में जब अंसरीन और महक ने साकिब की ये डिमांड सुनी तो उन्हें शुरुआत में तो थोड़ा अजीब लगा, क्योंकि ऐसा हो सकता था कि साकिब उनसे पैसे लेकर भी उन फोटोज और वीडियोज को अपने पास रखे, जिससे वो उन्हें फ्यूचर में फिर से ब्लैकमेल कर सकता है। पर बाद में बड़ा सोचने पर वो उसे पैसे देने के लिए तैयार हो गए। 8 फरवरी 2022 इस दिन साकिब को रेकान करवान नाम के एक आदमी का फोन आता है, जो कि अंसरीन और महक के बिहाफ पर साकिब से पैसों की बात करने वाला था। यहाँ रेकान को महक और अंसरीन काफी अच्छे से जानते थे, क्योंकि वो भी एक कंटेंट क्रिएटर था। वो महक और अंसरीन के साथ काफी वीडियोज में कोलैब किया करता था, जिस वजह से रेकान का उनके साथ काफी अच्छा रिलेशन था, इसलिए उन्होंने उसे साकिब से पैसों की बात करने के लिए अप्रोच किया। यहाँ साकिब और रेकान के बीच करीब दस मिनट तक बात हुई, जिसमें रेकान उससे उन तीन हजार पाउंड्स का एक तरह से प्रूफ या उनका हिसाब मांग रहा था जो उसने अंसरीन पर खर्च किए थे। और उनकी कॉन्वर्सेशन से अगले दिन एक बार फिर साकिब को रेकान का कॉल आया, जहां उसने उसे लीसेस्टर नाम की जगह पर मिलने के लिए कहा, जहां वो उसे पैसे देने वाला था। पर यहां साकिब की बहन ने उसे फोन पर बात करते हुए सुन लिया था, तो उसने उसे समझाया कि ये जरूर उनका कोई ट्रैप हो सकता है, उसे वहां नहीं जाना चाहिए। लेकिन साकिब को पैसों की काफी जरूरत थी, इसलिए वो लीसेस्टर जाने के लिए अपना मन बना चुका था। पर उसकी बहन के काफी फोर्स करने पर उसने रेकान को मैसेज किया कि वो उस जगह नहीं आ सकता, इसलिए वो पैसे उसके बैंक में ट्रांसफर कर दे। लेकिन कुछ दिनों वेट करने पर भी जब साकिब के बैंक में कोई पैसे डिपॉजिट नहीं हुए और ना ही रेकान का कोई रिप्लाई आया, तो साकिब काफी फ्रस्ट्रेटेड हो गया था और वो महक को मैसेज करके उसे धमकियां देने लगा कि अगर उसे उसके पैसे नहीं मिले तो वो उनके घर आकर उनकी फैमिली को सब कुछ बता देगा। जब कुछ आधे घंटे बाद महक ने उस मैसेज को देखा तो उसने जल्दी से साकिब को रिप्लाई किया कि अगर उसे अपने पैसे चाहिए तो उसे लुफ बहरे नाम की जगह पर आना होगा, उसे अंसरीन और वो वहीं मिलेंगे। पर वो जगह काफी दूर होने से साकिब ने उन्हें लीसेस्टर में ही मिलने के लिए कहा, जिस पर महक ने अग्री किया। पर यहां एक इश्यू ये था कि साकिब को ड्राइविंग नहीं आती थी, इसलिए अब उसे अपने किसी दोस्त की हेल्प चाहिए थी, जहां अब किसी को उसे उसके होम टाउन बैनबरी से लेसेस्टर ले जाना था। और कई दोस्तों से बात करने पर उसके एक दोस्त ने इससे अग्री किया, जो था मोहम्मद हाशिम इजाजुद्दीन। यहां हाशिम को सिर्फ इतना पता था कि साकिब लेसेस्टर पैसों के सिलसिले में जा रहा है, इसे छोड़कर उसे कुछ नहीं पता था, ना वो रेकान को जानता था और ना ही महक और अंसरीन को। और रात के करीब ग्यारह बजे वे दोनों लेसेस्टर के लिए निकल पड़े। लेसेस्टर पहुंचने पर साकिब ने महक को मैसेज किया और उससे उसकी लोकेशन पूछी, जिस पर महक ने रिप्लाई किया कि वो उन्हें टेस्को सुपर स्टोर में आकर मिले। बाद में जब वे दोनों वहां पहुंचे तो बहुत वेट करने पर भी उन्हें वहां कोई भी मिलने नहीं आया। ये देखकर जब उन्होंने बाहर निकलकर उस एरिया को चेक किया तो उन्हें पता चला कि वे गलत स्टोर में आ गए थे। उन्हें दरअसल हैमिल्टन एरिया के टेस्को सुपर स्टोर में जाना था। और कुछ सत्रह मिनट बाद जब साकिब और उसका दोस्त हाशिम उस सुपर स्टोर में पहुंचे तो वे पार्किंग में ही महक का वेट करने लगे, जहां उन्हें इस बात का बिल्कुल अंदाजा नहीं था कि कुछ ही दूरी पर दो गाड़ियां उन पर नजर रखे हुए थीं।
उन दोनों में से एक ऑडी गाड़ी में महक और अंसरीन मौजूद थी, जिनके साथ रेकान करवान और मोहम्मद पटेल नाम का आदमी भी मौजूद था, जो कि महक के कजन ब्रदर रईस जमाल का दोस्त था, जो कि खुद दूसरी गाड़ी सेट लियोन में बैठा था, जिसके साथ तीन लोग और थे, जिसमें उसका भाई अमीर जमाल और उस गाड़ी की ओनर नताशा अख्तर और रेकान का एक दोस्त सनफ गुलाम मुस्तफ़ा बैठे थे। और ये ये सभी के सभी अंसरीन और महक का साथ देने आए थे और वो साथ किस लिए था, ये हमें आगे पता चलेगा। यहाँ दूसरी ओर कुछ देर वेट करने पर ही साकिब को कुछ अजीब लगता है और जब वो दूर से रेकान और मोहम्मद को उन पर नजर रखते हुए देखता है तो वो हाशिम को जल्दी से गाड़ी स्टार्ट कर वहां से निकलने के लिए कहता है। उनको जाते देख रेकान ने भी जल्दी से अपनी गाड़ी स्टार्ट की और उनका पीछा करने लगा। रेकान को जाते देखकर यहाँ महक के कजिन रईस ने भी अपनी गाड़ी उनके पीछे लगा दी। यहाँ साकिब और हाशिम दोनों को पता चल गया था कि उन्हें फॉलो किया जा रहा है और कुछ देर में महक साकिब को कॉल करके उसे कहती है कि वो अपनी गाड़ी रोक ले और उसे वापस सुपर स्टोर की कार पार्किंग में ले जाए, जिस पर साकिब उसे मना कर देता है। और कई बार समझाने पर भी जब साकिब नहीं माना तो महक ने उसे कहा कि अब देखो मैं तुम्हारे साथ क्या करती हूं, और महक फोन काट देती है। ये सुनते ही साकिब काफी डर गया था। उसे पूरा यकीन हो गया था कि उसकी जान खतरे में है। यहां उनका पीछा करीब 16 किलोमीटर तक हुआ, जिसमें बाद में मिली सीसीटीवी फुटेज के अकॉर्डिंग तीनों ही गाड़ी की स्पीड काफी ज्यादा तेज थी, जिस वक्त दोनों ही गाड़ियां हाशिम और साकिब की गाड़ी को रोकने की पूरी कोशिश कर रही थी। दूसरी तरफ साकिब ने भी डर के मारे पुलिस को कॉल मिला दिया था और वो उन्हें जोर जोर से कह रहा था कि दो गाड़ियां उनका पीछा कर रही है, उन्हें बचा लो, वे मरने वाले हैं, वे हमें मार देंगे, हमारी मदद करो। यहां जब रेकान और रईस ने देखा कि उनके इतना समझाने पर भी साकिब अपनी गाड़ी नहीं रोक रहा है, तो उन्होंने एक दूसरे से कॉल करके एक अलग रास्ता अपनाया, एक ऐसा रास्ता जो साकिब और हाशिम की जान को रिस्क में डाल सकता था। उन दोनों ने ही हाशिम की गाड़ी को टक्कर मारना शुरू कर दिया और हाशिम किसी तरह अपनी गाड़ी को संभाल रहा था, लेकिन कुछ ही देर में रईस ने हाशिम की कार को इतनी जोर से टक्कर मारी कि हाशिम का कंट्रोल उसकी गाड़ी से छूट गया और उनकी गाड़ी सीधा एक पेड़ से जा टकराई, जिससे टकराने के तुरंत बाद ही उसे आग की लपटों ने घेर लिया, जिससे हाशिम और साकिब दोनों की ही मौत हो गई। अगली सुबह जब एक ट्रक ड्राइवर ने उस कार क्रैश को देखा तो उसने जल्दी से पुलिस को कॉल किया। कुछ देर बाद जब पुलिस वहां पहुंची तो कार की कंडीशन देखकर उन्हें यह साफ हो गया था कि अंदर किसी के बचने का कोई चांस नहीं है। बाद में जब पुलिस ने सीसीटीवी फुटेजेस चेक की तो उन्हें पता चला कि यह कोई एक्सीडेंट नहीं बल्कि एक murder case है। इनफैक्ट पुलिस को बाद में वो कॉल रिकॉर्डिंग भी मिली जो साकिब ने एक्सीडेंट से पहले की थी। पुलिस ने जल्द ही उन दोनों गाड़ियों को ट्रेस किया जिनका इस कार क्रैश में हाथ था, और पहले ऑडी गाड़ी को ट्रेस करने पर उन्हें महक के बारे में पता चला, जिसने उस गाड़ी को रेंट पर लिया हुआ था और उसने अपनी खुद की गाड़ी एक रिपेयर शॉप में दे रखी थी। और क्रैश के आठ घंटे बाद पुलिस सुबह इन्वेस्टिगेशन के लिए महक और अंसरीन के घर पहुंच गई।
Where were you? Where was that?
So we, so we first we stayed Here, and then we went straight to uh, Nottingham.
Right. Okay. In the Audi.
Yes. Audi, yeah.
Right.
और पुलिस ने उन दोनों को ही मर्डर के सस्पिशन में अरेस्ट कर लिया। बाद में जब पुलिस ने महक से पूछताछ शुरू की तो महक ने उन्हें काफी कॉन्फिडेंस के साथ एक झूठी कहानी सुनाई, जहां उसने पुलिस को बताया कि वो और साकिब एक टाइम पर रिलेशनशिप में थे। उसे लगा वो एक अच्छा इंसान है, पर बाद में वो उसे हरास करने लगा और उसकी न्यूड फोटोज के जरिए उससे पैसों की डिमांड करने लगा। यहां तक कि साकिब ने उसे जान से मारने की धमकी भी दी थी। महक की ये बातें सुनकर पुलिस एक बार तो उसके झांसे में आ ही गई थी, लेकिन जब उन्होंने उस टाइम उसके कार में मौजूद मोहम्मद पटेल को अरेस्ट कर उससे पूछताछ की तो उसने पुलिस को सब कुछ सच सच बता दिया। और मोहम्मद ने यह भी कहा कि उसे बिल्कुल आइडिया नहीं था कि वहां क्या चल रहा था। वो वहां सिर्फ रईस को जानता था, जो कि उसका काफी अच्छा दोस्त है, और वो बस उसके बुलाने पर वहां पहुंच गया। उसे बिल्कुल अंदाजा नहीं था कि आगे ऐसा कुछ होने वाला है। बाद में पुलिस ने उस दूसरी गाड़ी सिएट लियोन को भी ट्रेस कर लिया, जिसकी ओनर नताशा अख्तर थी। जब पुलिस ने उस गाड़ी को देखा तो वो गाड़ी आगे से बुरी तरह डैमेज थी और ये साफ था कि इसी गाड़ी से साकिब की गाड़ी की आखिरी बार टक्कर हुई थी। यहां पुलिस ने बाद में जब महक की रेंट वाली ऑडी को भी एग्जामिन किया तो उसमें कोई सीरियस डैमेज तो नहीं था, पर जब उसके ट्रैकिंग सिस्टम को चेक किया गया तो पुलिस को उसके डेटा में सारी लोकेशंस, उसकी स्पीड, टाइमिंग्स के बारे में सब पता चल गया। और अब पुलिस के पास इतने सबूत थे कि कोई चाहकर भी उन्हें झूठ नहीं बोल सकता था। उनके पास सीसीटीवी फुटेजेस थी, उनके पास उनकी गाड़ियों का प्रूफ था और उन सभी के फोन्स और उनके सोशल मीडिया हैंडल्स का पूरा डाटा पुलिस के पास मौजूद था। और इनके बेसिस पर पुलिस ने उन सभी लोगों को अरेस्ट किया जिनकी इन्वॉल्वमेंट इस मर्डर में थी। आगे चलकर कोर्ट ने अंसरीन, महक, रेकान और मुस्तफ़ा को मर्डर के लिए गिल्टी करार दे दिया और बाकी लोगों को मैनस्लॉटर के लिए गिल्टी माना गया। यहां उन सभी आठों में से सिर्फ मोहम्मद पटेल को रिलीज कर दिया गया, जहां उसके वकील ने कोर्ट में यह प्रूव कर दिया था कि मोहम्मद इनोसेंट है, वो सिर्फ अपने दोस्त के कहने पर गलत टाइम पर गलत जगह मौजूद था। पर अभी भी इस केस का जजमेंट पूरा नहीं हुआ है और इसका फाइनल वर्डिक्ट आना अभी भी बाकी है। लेकिन अगर इस पूरे इंसिडेंट से किसी को सबसे ज्यादा तकलीफ हुई तो वो है अंसरीन के हस्बैंड, जिन्हें ये पता ही नहीं था कि उनके पीठ पीछे उनकी वाइफ का किसी के साथ अफेयर चल रहा है और अपनी बेटी के बारे में उन्हें सिर्फ इतना पता था कि वो सोशल मीडिया पर वीडियोस बनाती है, पर उन्हें इस बात का बिलीव ही नहीं हुआ कि उनकी बेटी किसी का मर्डर भी कर सकती है। तो आज का केस हम यही खत्म करते हैं। तो दोस्तों, अगर आप क्राइम और मर्डर से रिलेटेड मिस्ट्रीज और डॉक्यूमेंट्रीज देखने में इंटरेस्ट रखते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमारे वीडियो को लाइक करें ताकि हम ग्रो कर सके और हमारा काम ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचे। तो तब तक के लिए मैं आपको मिलूंगा किसी और केस के साथ। Thank you.